नमस्कार, स्वागत है आपका Doctor Saheb में और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। Doctor Saheb के इस खास एपिसोड में हम आज बात करने वाले हैं प्लेटलेट्स के बारे में। लोगों में अक्सर ये डर रहता है कि अगर प्लेटलेट्स की कमी हो गई तो उन्हें काफ़ी ज़्यादा गंभीर बीमारियां हो सकती है, प्लेटलेट्स की कमी की वजह से जान पर खतरा भी आ सकता है। तो आज के एपिसोड में हमें जानने की कोशिश करेंगे कि ये सारे डर जो हैं कितने सही हैं। और इसी मुद्दे पर चर्चा करने के लिए हमारे सवालों के जवाब देने के लिए मेरे साथ इस वक्त बैठे हैं Dr Avinash Kumar Singh, जो कि एक काफ़ी जाने माने हेमेटोलॉजिस्ट हैं, यानी कि रक्त रोगों के विशेषज्ञ हैं। Doctor Saheb से हम सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करें उसके पहले अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य कर लें ताकि आने वाली वीडियोस आप मिस ना करें। अब सबसे पहले Doctor Saheb नमस्कार, स्वागत है आपका।
नमस्कार।
प्लेटलेट्स के बारे में Doctor Saheb हम आगे सवाल करें उसके पहले मैं चाहूँगी आप हमारे दर्शकों को ये समझा दें कि प्लेटलेट्स आखिर होती क्या है।
जी हाँ, प्लेटलेट्स हमारे ब्लड का एक बहुत महत्वपूर्ण कंपोनेंट है। जैसे हम लोग जानते हैं कि ब्लड में आरबीसी होता है, हीमोग्लोबिन होता है जिससे हमें एनर्जी मिलती है, जो ऑक्सीजन कैरी करता है। हमारे शरीर में डब्ल्यूबीसी होता है जो कि हमें इम्यूनिटी प्रदान करता है, रोग से लड़ने की क्षमता प्रदान करता है। आज के कोविड के समय तो सभी लोग जान गए हैं कि रोग प्रतिरोधक क्षमता कितनी इम्पोर्टेंट है। और तीसरी जो चीज़ है वह है प्लेटलेट्स। तो प्लेटलेट्स भी एक तरह का सेल होता है जो कि हमारे ब्लड में होता है और इनका काम है ब्लीडिंग को रोकना। कहीं भी यदि चोट लग गया या ब्लीडिंग हो रही है तो उनको रोकना। तो आपने सही बताया कि प्लेटलेट्स के संबंध में काफ़ी डर हमारे समाज में लोगों में है। हम अपने प्रैक्टिस में देखते हैं कि बहुत सारे मरीज़ भयभीत रहते हैं यदि उनका प्लेटलेट थोड़ा भी कम रहता है, जो कि ऑलवेज सही नहीं है। तो इसलिए बहुत बहुत सही विषय आपने चुना है डिस्कशन के लिए, इसको ज़रूर हम लोग अच्छे से डिस्कस करें।
Doctor Saheb एक अहम सवाल ये है कि प्लेटलेट्स की कमी जो होती है उसके पीछे मुख्य कारण क्या होते हैं, किन वजहों से होती है, क्या किसी बीमारी की वजह से प्लेटलेट्स की कमी होती है?
जी हाँ, प्लेटलेट्स की कमी के बहुत सारे कारण हैं और सबसे जो महत्वपूर्ण है वह मैं आप लोगों से शेयर करना चाहूँगा कि जो जांच है, लैब लैब जो रिपोर्ट्स है, जो कुल्टर मशीन जहां हम लोग सीबीसी की जांच करते हैं, प्लेटलेट्स की जांच करते हैं, तो उसके भी अपने कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स के कारण ऐसा होता है कि 100 में से 15-20 मरीज़ जिनके नॉर्मल प्लेटलेट्स हैं उनके भी रिपोर्ट थोड़े कम आ जाते हैं। जैसे सत्तर हज़ार, अस्सी हज़ार, एक लाख दस हज़ार, एक लाख बीस हज़ार ऐसा रिपोर्ट आ जाएगा। तो 100 में से 20 मरीज़ जिनके प्लेटलेट्स इस रेंज में हैं वो नॉर्मल ही रहते हैं, उन्हें कोई बीमारी नहीं होती है। लेकिन आज जो डर का माहौल है, चाहे डेंगू के कारण चाहे अन्य बीमारियों के कारण जिसमें प्लेटलेट्स कम होते हैं, तो वो नॉर्मल व्यक्ति भी अपनी रिपोर्ट देख करके काफ़ी भयभीत रहते हैं, एंग्सस रहते हैं, डिप्रेस्ड हो जाते हैं और बहुत सारी ऐसी अननेसेसरी चीज़ों का सेवन करते हैं जिसका कोई एविडेंस मेडिकल साइंस में नहीं है कि इससे फ़ायदा होता है। तो ये तो पहला हुआ कि लैब जो टेक्निकल प्रॉब्लम है, टेक्निकल जो पार्ट है लैब का, कूल्टर मशीन का, उस कारण से होता है। और दूसरा है सबसे कॉमन जो कारण है उसमें है कि जैसे आईटीपी बीमारी होती है, उसमें शरीर में कुछ एंटीबॉडी बन जाते हैं जो कि प्लेटलेट्स तोड़ता है, तो आईटीपी है। खाने पीने में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी या जो शाकाहारी हैं उनके थोड़े प्लेटलेट्स कम रहते हैं। और दूसरी अन्य बीमारियां हैं जैसे कि कुछ इन्फेक्शन है, डेंगू है, मलेरिया है, या बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हो जाए जिसे सेप्सिस कहते हैं, ऐसे मरीज़ यूजुअली आईसीयू में रहते हैं हॉस्पिटल में, उनके कम हो सकते हैं। कुछ ब्लड कैंसर्स हैं जैसे ल्यूकेमिया है, लिम्फोमा है, माइलोडिस्प्लास्टिक सिंड्रोम है, टीटीपी जैसी बीमारियां हैं, इन बीमारियों में भी एप्लास्टिक एनीमिया है, इन बीमारियों में भी प्लेटलेट्स की कमी पाई जाती है।
जी Doctor Saheb, एक अहम सवाल मैं ये करना चाहूँगी कि एक व्यक्ति कैसे इस बात की पहचान कर सकते हैं कि उनके शरीर में जो है वो प्लेटलेट्स की कमी होने लगी है, उन्हें डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए?
जी हाँ, तो जैसा मैंने बताया कि प्लेटलेट्स का काम जो है वह ब्लीडिंग को रोकना है, तो प्लेटलेट्स की कमी यदि एक लेवल से नीचे हो जाता है, जैसे तीस हज़ार से नीचे यदि किसी के प्लेटलेट्स चले गए तो उनको ब्लीडिंग की टेंडेंसी रहती है। उनके शरीर में कुछ लाल काले काले धब्बे आ सकते हैं पैरों में, या जैसे बच्चा यदि रोता है तो उसके चेहरे पर कुछ लाल लाल धब्बे आ सकते हैं। तो ये एक लक्षण है। स्किन ब्लीड्स में के कारण के साथ भी मरीज़ प्रेजेंट कर सकते हैं। या दूसरा है कि किसी के प्लेटलेट्स कम हैं, दस पंद्रह बीस हज़ार हैं, तो यदि ब्रश करते हैं तो दांतों से ब्लीडिंग हो सकती है, या नाक से ब्लड आ सकता है, यूरिन में ब्लड आ सकता है, या काला लैट्रिन हो सकता है, या कहीं चोट लग गया तो वहाँ काले धब्बे बन गए या वहाँ से रक्तस्राव होने लगा। तो ये सब सामान्य लक्षण है प्लेटलेट्स की कमी के।
जैसा कि Doctor Saheb आपने खुद बताया कि तीस हज़ार से अगर कम होती है प्लेटलेट्स तो कुछ अलग लक्षण है, दस हज़ार से कम होती है तो अलग लक्षण है। ऐसे में प्लेटलेट्स की वो कौन सी संख्या है जब अगर लोगों की रिपोर्ट में दिखाई दे और उन्हें ये कहा जाए कि आपको प्लेटलेट्स की कमी हो गई है तो उन्हें घबराना नहीं चाहिए?
जी हाँ, बहुत सुंदर आपने कहा। तो जैसे यदि हम लोग किसी रिपोर्ट को पढ़ते हैं प्लेटलेट्स का, तो उसमें जो रेंज होता है वह डेढ़ लाख से साढ़े चार लाख रिपोर्ट किया जाता है कि यह नॉर्मल रेंज है। लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग देखे गए जिनके प्लेटलेट एक लाख से डेढ़ लाख के बीच थे और उन्हें कोई सिम्टम नहीं हुआ, कोई बीमारी नहीं थी। तो जो अमेरिकन सोसाइटी ऑफ हीमेटोलॉजी है उन लोगों ने एक गाइडलाइन निकाला कि यदि किसी के प्लेटलेट एक लाख से ऊपर हैं और बराबर एक लाख से ऊपर रहते हैं तो उन्हें कोई भी अन्य टेस्ट करने की या चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, उन्हें कोई प्लेटलेट से संबंधित बीमारी नहीं है। दूसरा है कि यदि प्लेटलेट्स कम होते हैं, जैसे एक लाख से तीस हज़ार के बीच होते हैं, एक लाख से नीचे हैं या कम ही होते जा रहे हैं, तो फिर ज़रूर उनको किसी अच्छे नज़दीक के फिजिशियन, यदि बच्चे हैं तो पेडियाट्रिशियन या हीमेटोलॉजिस्ट से मिलें, ताकि पता लगाया जा सके कि क्या कारण है इनके प्लेटलेट्स का के कमी का, और जो भी कारण निकलता है उसके इलाज से वह ठीक हो सकते हैं।
जी अब Doctor Saheb, जब आपने इलाज की बात की है तो मैं सबसे पहले पूछना चाहूँगी कि बचाव किस तरीके से किया जा सकता है ताकि प्लेटलेट्स की कमी ना हो, और अगर बचाव हो जाए तो इलाज जो है वो हमारे पास क्या-क्या है?
जी हाँ, तो जैसे प्लेटलेट्स की कमी मैंने बताया कि बहुत सारे कारणों से होता है। तो पहला चीज़ है कि डर नहीं रखिए, घबराइए नहीं, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि आपके प्लेटलेट्स रिपोर्ट में कम आए लेकिन आप नॉर्मल हो सकते हैं। जैसा मैंने बताया कि 20% लोग ऐसे मेरे पास आते हैं जिनके लैब रिपोर्ट कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स के कारण कम प्लेटलेट दर्शाते हैं, उनके प्लेटलेट्स नॉर्मल होते हैं। जब हम लोग मैनुअल प्लेटलेट कराते हैं तो उनके प्लेटलेट्स नॉर्मल आते हैं। तो डरे नहीं, घबराइए नहीं। दूसरी बात कि जैसे खाने पीने में यदि कोई शाकाहारी हैं या रूटीन पे ध्यान नहीं देते हैं या कुछ अनावश्यक दवाई, जैसा मैंने बताया पहले भी कि गैस की दवाई या कुछ आयुर्वेदिक होम्योपैथिक दवा वगैरह खा रहे हैं तो उसको रोक दें, उनके कारण से भी प्लेटलेट्स कम हो सकते हैं। और खाने पीने पे ध्यान दें, रूटीन अपना अच्छा रहे तो हम लोग बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जिनमें प्लेटलेट्स को ठीक कर सकते हैं। बाकी जो अन्य बीमारियां हैं उसमें अर्ली डायग्नोसिस, जब हमें लगे कि दिक्कत है तो ज़रूर किसी अच्छे हिमेटोलॉजिस्ट से मिलें और इलाज कराएं, तो फिर हम लोग ठीक हो सकते हैं। और मैं एक बात और बताना चाहूँगा कि कुछ ऐसी अनावश्यक चीज़ हम लोग करते हैं, जैसे कि पपीते के पत्ता का सेवन है, बकरी का दूध पीना है, कीवी फल खाना है, तो मेडिकल साइंस में ऐसे कोई एविडेंस नहीं है कि ऐसे ही आप यदि खाइएगा तो आपके प्लेटलेट्स वो बढ़ जाएंगे। तो इसलिए इन चीज़ों का सेवन एकदम ना करें। जो गिलोय है उसको भी कुछ लोग खाते हैं, और बहुत सारे ऐसे इंडिया में लीवर के इंस्टीट्यूट हैं, संस्थान है, जहाँ की इन चीज़ों के सेवन के बाद लीवर फेलियर के मरीज़ बहुत अधिक संख्या में वहाँ जाते हैं। तो इसलिए इन चीज़ों का सेवन बंद करें और पहले कारण पता लगाएं किस कारण से प्लेटलेट्स कम हुआ है और उसका इलाज कराएं। बाकी इलाज के लिए ज़रूरी है कि जानें कि किस कारण से प्लेटलेट्स कम हुआ है और उस बीमारी का इलाज करेंगे तो ठीक हो जाएगा। बहुत सारी बीमारियां हैं जिनके दवाइयों से प्लेटलेट्स फिर बढ़ जाते हैं, सबको प्लेटलेट्स चढ़ाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। यदि किसी का प्लेटलेट्स दस हज़ार से नीचे है या मान लीजिए बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग उनको हो रही है, तीस हज़ार से नीचे प्लेटलेट है, तो ज़रूर हिमेटोलॉजिस्ट के सुपरविजन में दिखा के या फिजिशियन या पीडियाट्रिशियन जो देख रहे हैं उनके सुपरविजन और उनके सजेशन के बाद ही प्लेटलेट्स चढ़ाएं। ऐसे ही डर के किसी के पचास हज़ार प्लेटलेट हैं, कोई ब्लीडिंग नहीं है तो अननेसेसरी प्लेटलेट्स चढ़वाने की ज़रूरत नहीं है। और एक और बात है जो कि काफ़ी इम्पॉर्टेंट है, जिनके प्लेटलेट्स कम हैं, कि उनको चोट से बचना चाहिए। इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन, मांस में इंजेक्शन है, नहीं लगवाना चाहिए। और कोई भी ऐसी एन एस ए I D दवा जिसे डाइलोना के नाम से जानते हैं, ब्रूफेन है, एन एस ए I D है या नाइस नाइस दवा है, इनका सेवन नहीं करना चाहिए जिनके प्लेटलेट्स कम हो, क्योंकि ब्लीडिंग की टेंडेंसी जो है वो काफ़ी बढ़ जाती है और उनके लिए ख़तरनाक हो सकता है।
उम्मीद करती हूँ कि Doctor Saheb ने जो सारी बातें बताई हैं उससे आप ये समझ गए होंगे कि प्लेटलेट्स को लेकर जो भ्रम फैलाए जाते हैं उनके पीछे की सच्चाई क्या है। कब आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, महज आपके डॉक्टर के इलाज से आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। बहुत जल्द मुलाकात होगी अब Doctor Saheb के अगले एपिसोड में। तब तक के लिए अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और शेयर करें। अगर आप इसे YouTube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें कमेंट सेक्शन में ये भी बता सकते हैं कि Doctor Saheb से आपके क्या सवाल हैं और अगर आप चाहें तो हमें अपनी समस्या मेल के ज़रिए भी भेज सकते हैं। धन्यवाद।